दोस्तों, आपका स्वागत है सिविल इंजीनियरिंग कॉरपोरेट में। आज हम बात करने जा रहे हैं quantity survey for concrete work के लिए कि रिक्वायर्ड वॉल्यूम ऑफ Concrete में कितना Cement, कितना Sand और कितना Aggregate लगेगा, आज हम ये निकालना सीखेंगे इस वीडियो में, तो हमारे साथ बने रहें। उससे पहले कुछ बेसिक चीज़ें देख लेते हैं जो हमारे काम आने वाली हैं। ये नोट डाउन कर लीजिएगा आप, ये इंटरव्यू में ही खूब क्वेश्चन पूछे जाते हैं और गवर्नमेंट एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस आते हैं। फिलहाल हम इसमें Cement, Sand और Aggregate की डेंसिटी देख लेते हैं। ये कुछ डेंसिटीज़ लिखी हुई हैं। Cement की चौदह सौ चालीस के जी पर क्यूबिक मीटर, Sand की चौदह सौ पचास से सोलह सौ के जी पर क्यूबिक मीटर और Aggregate की पंद्रह सौ से सत्रह सौ पचास के जी पर क्यूबिक मीटर होती है। Concrete क्या है? Concrete is a mixture of cement, sand, aggregate. Cement और Sand Aggregate का जो मिक्सचर होता है, पानी के साथ हम उसे मिक्स करते हैं, उसे Concrete कहते हैं। Concrete की कुछ ग्रेड्स होती हैं जिनका हमें रेशोज़ मालूम होने चाहिए, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं एम फाइव से एम ट्वेंटी फाइव तक ये रेशोज़ में होता है। तो एम फाइव का जो रेशो होता है वो एक पाँच दस होता है, एम सेवन पॉइंट फाइव का एक चार आठ होता है। इसे भी आप नोट डाउन कर ले, ये भी हमारे काम आएगा। जब हम किसी भी चीज़ का Quantity Survey करेंगे Concrete का, तो हमारे को उसके रेशोज़ मालूम होना ज़रूरी है। तो हम मान लेते हैं कि हमारे को एक स्लेब में जो Concrete लगनी है उसका हम वॉल्यूम निकालते हैं। उसके लिए हम उसका Cement, Sand, Aggregate की क्वांटिटी निकालेंगे। हमारे पास एक स्लेब है जिसकी लेंथ पाँच मीटर है, विड्थ चार मीटर और हाइट पॉइंट वन मीटर हैगी। जब इसका वॉल्यूम निकालते हैं तो five into four into point one metre is equal to two cubic metre हो जाती है। ये जो दोस्तों टू क्यूबिक मीटर निकला, दो क्यूबिक मीटर निकला, इसका वेट वॉल्यूम है। वेट वॉल्यूम मतलब ड्राई वॉल्यूम हमें इसका अलग निकालना पड़ेगा और ड्राई वॉल्यूम वेट वॉल्यूम से ज़्यादा होता है। जैसा आप एक एग्जांपल से इसे समझिए, एक आटा जो हम लेते हैं, जब उसमें हम पानी मिला देते हैं वो आटे आटे का वॉल्यूम कम हो जाता है। आटा ड्राई में ज़्यादा होता है वॉल्यूम और वेट में कम हो जाता है। तो इसी तरीके से Cement का जो ये वेट वॉल्यूम है दो मीटर क्यूब है, लेकिन जब हम इसका ड्राई वॉल्यूम निकालेंगे तो वो जो है इससे चौवन परसेंट, फिफ्टी फोर परसेंट ज़्यादा होता है। क्यों, उसे भी हम समझते हैं। एक फैक्टर होता है कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स। Cement का कंप्रेसिबिलिटी इंडेक्स ज़ीरो होता है और Sand का तैंतीस परसेंट से चौंतीस परसेंट होता है और एग्रीगेट्स का बीस परसेंट होता है। तो हम जब इन तीनों को ऐड करते हैं, Cement का ज़ीरो प्लस Sand का thirty four percent plus aggregate का ट्वेंटी परसेंट, तो टोटल फिफ्टी फोर परसेंट आता है। यानी कि हमारा जो वेट वॉल्यूम आया उसका ड्राई वॉल्यूम निकालने के लिए हमारे को फिफ्टी फोर परसेंट एक्स्ट्रा लेना होगा। तो हम उसके लिए वन पॉइंट फाइव फोर से मल्टीप्लाई करते हैं एक्स्ट्रा लेने के लिए फिफ्टी फोर परसेंट। तो जो हमारा वेट वॉल्यूम जो हमारा निकला है तो उसको हम वन पॉइंट फाइव फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ड्राई वॉल्यूम निकलेगा three point zero eight cubic metre. तो हम Concrete में जो यूज़ करेंगे वो एम ट्वेंटी ग्रेड की Concrete यूज़ करेंगे, जिसका रेशो होता है one is to one point five is to three.
तो इन रेशोज़ का जो सम होगा वो होगा one plus one point five plus three is equal to five point five. तो जब हम किसी भी चीज़ की Cement, Sand या Aggregate निकालेंगे, वॉल्यूम में क्वांटिटी निकालेंगे, तो उसमें जो तीनों में फॉर्मूला लगेगा वो लगेगा टोटल ड्राई वॉल्यूम, यानी कि जो हमारा टोटल ड्राई वॉल्यूम है three point zero eight into ratio. Cement का निकालेंगे तो Cement का रेशो, Sand का निकालेंगे तो Sand का रेशो वन पॉइंट फाइव और Aggregate का निकालेंगे तो थ्री रेशो आएगा। उसे डिवाइड कर देंगे टोटल सम ऑफ रेशोज से, यानी कि फाइव पॉइंट फाइव से, या दूसरी ग्रेड होगी तो हम उस ग्रेड का रेशो रखेंगे यहाँ पर। तो देखते हैं आगे क्वांटिटी ऑफ Cement जब हम निकालेंगे तो इसमें हमारा जो ड्राई वॉल्यूम हो three point zero eight cubic metre रहेगा। इसको हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे इसके रेशो से, उसे डिवाइड कर देंगे सम ऑफ रेशो से फाइव पॉइंट फाइव से, तो हमारा आ जाएगा point six one six cubic metre. जब हम इसे केजी में निकालेंगे तो इसे हमें डेंसिटी से मल्टीप्लाई करना होता है। डेंसिटी की जो यूनिट होती है केजी पर क्यूबिक मीटर होती है और पर क्यूबिक मीटर में हमारी क्वांटिटी आई हुई है, तो हम क्यूबिक मीटर को केजी पर क्यूबिक मीटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो केजी में आ जाएगा। तो इसी जगह हम पॉइंट सिक्स वन सिक्स को चौदह सौ चालीस से मल्टीप्लाई कर देंगे इसकी डेंसिटी से Cement की, तो ये हमारा आठ सौ सत्तासी के जी Cement निकल कर आ जाएगा। इसे जब हम बैग में कन्वर्ट करेंगे तो पचास के जी का एक हमारा बैग होता है, तो आठ सौ सत्तासी को पचास से डिवाइड कर देंगे तो हमारा नंबर ऑफ बैग्स आ जाएंगे अट्ठारह बैग्स। दोस्तों इसकी जो क्वांटिटी आएगी वो सेवनटीन पॉइंट समथिंग बैग्स आएंगे, लेकिन as per C P W D specification हम नंबर्स में बैग्स को लेंगे और इसे राउंड ऑफ कर देंगे, एटीन बैग्स हमारा ये हो जाएगा। आगे चलते हैं, जब हम Sand की क्वांटिटी निकालेंगे तो same dry volume three point zero eight cubic metre, उसको Sand के रेशो वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और सम ऑफ रेशो से डिवाइड कर देंगे फाइव पॉइंट फाइव से, तो पॉइंट एट फोर क्यूबिक मीटर आ जाएगा। अगर हम इसे भी केजी में निकाल डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे चौदह सौ पचास से, पॉइंट एट फोर इंटू चौदह पचास तो बारह सौ अट्ठारह के जी इसका वेट आ जाएगा। लेकिन हम जो Sand की ऑर्डर करते हैं साइट पर वो क्यूबिक फिट में करते हैं, तो क्यूबिक फिट में निकालने के लिए हमारे को thirty five point three one से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हम जब क्यूबिक मीटर को क्यूबिक फिट में कन्वर्ट करते हैं तो पैंतीस पॉइंट इकतीस से मल्टीप्लाई करते हैं, तो क्यूबिक मीटर हमारा point eight four cubic metre आया है। इसे पैंतीस पॉइंट इकतीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो उनतीस पॉइंट छियासठ क्यूबिक फीट आ जाएगा। इसी तरह Aggregate की क्वांटिटी निकालेंगे, ड्राई वॉल्यूम हमारा three point zero eight cubic metre है, Aggregate का रेशो तीन आएगा तो उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, उसे डिवाइड कर देंगे रेशोज ऑफ सम से फाइव पॉइंट फाइव से, यानी कि one point six eight cubic metre. इसको भी हमारे को केजी में निकालना हो तो हम इसकी डेंसिटी से मल्टीप्लाई करेंगे। Aggregate की डेंसिटी हमने देखी थी पंद्रह सौ केजी पर क्यूबिक मीटर होती है, वन पॉइंट सिक्स एट से उसे मल्टीप्लाई करेंगे तो पच्चीस सौ बीस के जी हमारा इसका वेट आ जाएगा। लेकिन Aggregate को भी हम साइट पर क्यूबिक फिट में ऑर्डर करते हैं। तो क्यूबिक फीट में निकालने के लिए हमें पैंतीस पॉइंट इकतीस से मल्टीप्लाई करना होगा क्यूबिक मीटर से। तो वन पॉइंट सिक्स एट हमारे इसका क्यूबिक मीटर में क्वांटिटी आई थी, इसे पैंतीस पॉइंट इकतीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा fifty nine point thirty two cubic feet aggregate की क्वांटिटी आ जाएगी। तो जो हमारे पास रिजल्ट निकल कर आता है एम ट्वेंटी Concrete दो क्यूबिक मीटर में, हमें इसे याद भी कर लेना चाहिए कि अगर हमारे पास एम ट्वेंटी Concrete है तो हमारे जो Cement उसमें लगेगा दो क्यूबिक मीटर में अट्ठारह बैग्स लगेंगे। Sand की जो क्वांटिटी आएगी वो उनतीस पॉइंट छियासठ क्यूबिक फीट आएगी और Aggregate की क्वांटिटी उनसठ पॉइंट बत्तीस क्यूबिक फीट आएगी। तो ये दोस्तों हमारा रिजल्ट आ जाता है, जिसे हम Quantity Survey में इसी तरह टेबुलर फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर आप इसी तरह के वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे को सपोर्ट करिए और हमारी वीडियोस को शेयर करिए। Thank you.